नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल टेक्नो एच के भाई में। और गाइस आज की वीडियो में हम बात करेंगे Safemoon से जुड़ी हुई कुछ अपडेट के बारे में और इसके वर्जन टू से जुड़ी हुई जो अपडेट निकल के आ रही है उसके बारे में हम आज बात करेंगे। और जो उनका संडे का सेशन हुआ था उसमें कुछ इंपॉर्टेंट बातें निकल के आई हैं Safemoon के वर्जन टू को लेकर, उसके बारे में भी हम बात करेंगे। इससे पहले गाइस हम बात कर लेते हैं Safemoon के प्राइस के बारे में। तो इसका प्राइस अभी zero point zero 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 two two eight two इसका प्राइस चल रहा है I N R में, और यह चौबीस घंटे के अंदर दो परसेंट से ज़्यादा यहाँ पे डाउन भी हो चुका है। और यहाँ पे देखें तो इसकी रैंकिंग दो सौ सातवें नंबर पे चल रही है और सत्रह लाख से ज़्यादा लोग इसे अपनी वॉच लिस्ट में ऐड कर चुके हैं। और यहाँ पे थोड़ा सा हम बात कर लें इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम की, तो यहाँ से zero point five zero percent यहाँ डाउन चल रहा है। इसकी ट्रेडिंग वॉल्यूम में भी कमी हमें देखने को मिल रही है। अब चलिए बात कर लेते हैं जो अपडेट निकल के आ रही हैं Safemoon के वर्जन टू को लेकर। और गाइस सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जा रहे हैं Safemoon वर्जन टू को लेकर, इसका माइग्रेशन कैसे होगा, इसकी डेट कब है, कब आने वाला है, इसके बारे में सबसे ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जा रहा था। और इसका रिप्लाई खुद जोहन करोनी ने यहाँ पे दिया है कि वर्जन टू की डेट अभी कोई नहीं आई है, इसका जो लॉन्चिंग होगी सरप्राइज होगा, इसकी किसी को बताया नहीं जाएगा। तो गाइस इसकी डेट को लेकर कोई भी इस तरीके का न्यूज़ नहीं है कि इस दिन आने वाला है, एक कभी भी आ सकता है, जल्द ही आने वाला है। तो वर्जन टू की कोई डेट नहीं है, ये तो फाइनल हो गया। अब बात करते हैं जो अगली अपडेट है कि अगर आप, बहुत लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे कि अगर हम अपने Safemoon को किसी एक्सचेंज में बाई करके रखें हैं तो उसके हमें क्या करना होगा। तो गाइज वहाँ एक्सचेंज पे आपको खुद ऑप्शन मिल जाएगा माइग्रेशन का। अभी जैसे ही वर्जन टू लॉन्च हो जाएगा उसके बाद आपको वहाँ पे अपडेट करोगे तो आपको जो Safemoon coin होगा उसमें आपको उस ऑप्शन को इनेबल कर दिया जाएगा, उसको ऐड कर दिया जाएगा कि आप वहाँ से आसानी से उसे माइग्रेट कर पाओगे। अगर नहीं होगा तो फिर से आपका उसको कोई दूसरा तरीका होगा, और मैं पिछले वीडियो में आपको बता भी चुका हूँ। फिर आप एक्सचेंज से आप इसे अपने ट्रस्ट वॉलेट या Safemoon wallet में सेंड कर दीजिए, उसके बाद वहाँ से आप आसानी से वर्जन टू में माइग्रेट कर पाओगे। ये सब सारे क्वेश्चन मैं इसलिए बता रहा हूँ फिर से क्योंकि बहुत लोग क्वेश्चन पूछ रहे थे कि अगर हम एक्सचेंज में रखे हैं तो क्या करना होगा। तो और सारे तो मैं अब पहले ही आपको बता चुका हूँ, अगर आप Safemoon wallet में रखे हैं तो उसमें भी आपको फीचर्स मिल जाएगा, आप वहाँ से आसानी से इसे माइग्रेट कर पाओगे। और जो वर्जन टू से वर्जन, वर्जन टू में जो जाने के बाद इसमें सबसे ज़्यादा मेन फोकस इनकी कंसोलिडेशन पे है। उसके बाद ये अपने ब्लॉकचेन में भी अपग्रेडिंग करने वाले हैं और बहुत जल्द भी इसमें कर सकते हैं। और जो वर्जन टू के बाद आपको काई सारे नए फीचर्स आपको वॉलेट में देखने को मिलेंगे, जैसे कि आपको कई सारे एक साथ वॉलेट यूज़ करने का ऑप्शन मिल जाएगा, मल्टी वॉलेट का ऑप्शन आपको वहाँ पर देखने को मिलेगा। ये खुद यहाँ पे जो संडे का सेशन था उसमें निकल के आया, इसके फीचर्स के बारे में यहाँ पर बताए हैं। और आपको वहाँ पर प्राइवेट की का भी ऑप्शन मिल जाएगा, आप उसे यूज करके आप कहीं भी अपने टोकन को ट्रांसफ़र कर सकते हो बहुत आसानी से। तो ये सब सारे फीचर्स आपको वर्जन टू के बाद देखने को मिलेगा। और काफ़ी लोग इसके बारे में भी क्वेश्चंस पूछ रहे थे और यहाँ पे यही अपडेट थी इसके बारे में वर्जन टू को लेकर, और कुछ खास यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिला। और जैसे ही कोई इम्पोर्टेंट अपडेट आती है आपको सबसे पहले मिलेगी इस चैनल पे, इसलिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं अगली अपडेट के साथ।